आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो दोस्तों, हमारे सामने प्रश्न है, निम्न दीर्घवृत्तों के लिए उत्केंद्रता, नाभियों के निर्देशांक, नियताओं के समीकरण तथा नाभिलंब की लंबाई ज्ञात कीजिए। दिया गया प्रश्न है पाँच एक्स का वर्ग धन चार वाई का वर्ग बराबर दो। तो इसके लिए देखिए दोस्तों, हम इसे कैसे हल करेंगे। यहाँ पर दिया गया समीकरण है पाँच एक्स का वर्ग धन चार वाई का वर्ग बराबर दो। तो पहले हमें इसे मानक समीकरण के रूप में लाना होगा, वो क्या है, x का वर्ग बटा a का वर्ग धन y का वर्ग बटा b का वर्ग बराबर एक। इस रूप में लाएँगे दीर्घवृत्त के समीकरण में और इसकी तुलना इससे करेंगे तो हमें a व b के मान मिलेंगे। अब देखिए इसे हल करते हैं तो क्या हो जाएगा, पाँच एक्स का वर्ग धन चार वाई का वर्ग बटा दो बराबर एक, एक हो जाएगा। तो हम इसे इस प्रकार लिख सकते हैं अलग अलग करके, पाँच एक्स का वर्ग बटा दो धन चार वाई का वर्ग बटा दो, तो दो एकम दो, दो दूनी चार बराबर एक। तो ये हो जाएगा x का वर्ग बरा बटा दो बटा पाँच धन y का वर्ग बटा एक बटा दो बराबर एक, ये हो गया। इसे ले लेंगे समीकरण एक। अब समीकरण एक की तुलना, समीकरण एक की तुलना दीर्घवृत्त के मानक समीकरण x का वर्ग बटा a का वर्ग धन y का वर्ग बटा b का वर्ग बराबर एक से करने पर। अब इससे इसकी तुलना करेंगे तो देखिए दोस्तों, इसके तुलना करने पर हमें क्या प्राप्त होगा, ये हो जाएगा, देखिए a का वर्ग बराबर, a का वर्ग बराबर क्या मिलेगा, दो बटा पाँच। तो यहाँ से a बराबर क्या हो जाएगा, करणी दो बटा पाँच, और b का वर्ग बराबर क्या है, एक बटा दो। तो यहाँ से b बराबर मिलेगा करणी एक बटा दो, यानी एक बटा करणी दो भी लिख सकते हैं इसे। अब यहाँ से देखिए दोस्तों, b बड़ा है, तो चूंकि b बड़ा है a से, अतः दीर्घ अक्ष, अतः दीर्घ दीर्घ अक्ष y अक्ष पर होगा। कहाँ, y अक्ष पर होगा। तो अब हमें जो जो चीज़ें निकालनी है तो वो हम निकाल लेते हैं। सबसे पहला हमें क्या निकालना है, उत्केंद्रता, फिर नाभियों के निर्देशांक। तो पहला चीज़ जो निकालना है उत्केंद्रता। तो उत्केंद्रता कब, जब b बड़ा हो a से, तो e बराबर क्या हो जाएगा, करणी के अंदर एक ऋण a का वर्ग बटा b का वर्ग। हल करते हैं, एक ऋण a का वर्ग बराबर क्या है, दो बटा पाँच बटा में b का वर्ग का मान कितना है, यह एक बटा दो, ये हो जाएगा। इसे हल कर देंगे तो देखिए ये क्या हो जाएगा, करणी के अंदर एक ऋण दो दूनी चार बटा पाँच। हल करते हैं इसे तो ये क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा करणी में एक बटा पाँच, यही होगा चार में, ये देखिए कैसे होगा, पाँच ऋण चार बटा पाँच। तो हल करने पे क्या आएगा, करणी में एक बटा पाँच, यानी एक बटा करणी पाँच। ये किसका माना गया, उत्केंद्रता का। अब हमें उत्केंद्रता मिल गई, हमें क्या मिल गया, उत्केंद्रता मिल गई। तो उत्केंद्रता हमें ज्ञात हो गई एक बटा करणी पाँच। तो यहाँ से हम नाभियाँ निकाल सकते हैं। तो चूंकि नाभियाँ कहाँ है, वाई अक्ष पर, तो नाभियाँ नाभियाँ क्या हो जाएंगी इसकी दीर्घवृत्त की धन ऋण शून्य कॉमा धन ऋण बी गुणा ई, ये हो जाएगा। तो शून्य कॉमा धन ऋण बी का मान कितना है, बी का मान है हमारे पास एक बटा कितना है हमारे पास बी का मान एक बटा करनी दो, एक बटा करनी दो गुणा एक बटा करनी पाँच, ई का मान हल करेंगे दोनों गुणा होंगे आपस में तो क्या बन जाएगा शून्य कॉमा धन ऋण एक बटा करनी दस, ये इसकी नाभियाँ बन जाएंगी। क्या हो जाएगी ये इसकी नाभियाँ। अब उसके बाद तीसरा हमें क्या निकालना है, इसका नियताओं का समीकरण। तो नियता, तो इसकी जो नियता होगी दोस्तों वो क्या होगा, उसके नियता का समीकरण ये हो जाएगा y बराबर धन ऋण b बटा ई, ये होगा। तो यहाँ पे आ जाएगा धन ऋण b का मान क्या है, देखिए b का मान है एक बटा करनी दो और e का मान क्या है एक बटा पूरे के बटा में एक बटा करनी पाँच, तो यहाँ पर से उल्टा हो जाएगा ऊपर हो जाएगा तो धन ऋण करनी पाँच बटा दो यानी आ जाएगा करनी पाँच बटा दो, ये आ जाएगा इसकी नियता y के बराबर में। उसके बाद अगला हमें क्या निकालना है, अगला हमें चाहिए नाभि लंब की लंबाई। तो चौथा जो है नाभि लंब की लंबाई, चौथा नाभि लंब की लंबाई, ये क्या हो जाएगा दोस्तों, तो ये हो जाएगा दो ए का वर्ग बटा बी, क्योंकि बी बड़ा है। तो यहाँ से देखिए दो गुणा ए का वर्ग का मान क्या है, ये है दो बटा पाँच बटा में, और बी का मान क्या आएगा, ये हो जाएगा एक बटा में बी का मान है ये है एक बटा करनी दो, तो करनी दो ऊपर चला जाएगा तो ये का कितना आएगा चार करनी दो बटा पाँच, दो दूनी चार, एक करनी दो ऊपर चला जाएगा तो चार करनी दो बटा पाँच इकाई, ये किसका आएगा नाभि लंब की लंबाई। तो धन्यवाद दोस्तों, हमें यही सब चीज़ें ज्ञात करनी थी।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।